नमस्कार, hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, अगर आप भी hp pgt hindi commission की तैयारियां कर रहे हैं तो ये वाला वीडियो बिल्कुल आपके लिए ही है, क्योंकि इसमें हम आज डिस्कस करने वाले हैं हमारे पाठ्यक्रम में निर्धारित जो नया पोर्शन लगा है निबंध वाला, उसमें से एक निबंध हम आज करने जा रहे हैं जो है हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित उनका ललित निबंध नाखून क्यों बढ़ते हैं। आप सब लोग जानते हैं कि इनका जो ये निबंध है ये एक ललित निबंध है। अब ललित निबंध क्या होता है ये जानना आपके लिए सबसे पहले बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए, यहाँ पर ललित निबंधों के बारे में लिखा गया है कि इन निबंध का, इस प्रकार के निबंधों में जो निबंधकार होता है वो अपने भावात्मक व्यक्तित्व को इस रूप में प्रस्तुत करना चाहता है कि वह सरस, अनुभूतिजन्य, आत्मीय और रोचक लगे। निबंध विधा एक इस प्रकार की विधा मानी जाती है कि उसमें इतनी ज़्यादा इंटरेस्ट जो है वो पाठक जो है वो नहीं दिखाते जितना कहानी और उपन्यास या नाटक के लिए हम देखते हैं। तो ऐसे में एक निबंधकार क्या करता है कि अपने जीवन के अनुभवों को वो सरसता के साथ, सरलता के साथ जो है वो अभिव्यक्ति प्रदान करता है। तो जहाँ कहीं भी लेखक अपने अनुभवों को बहुत सुंदरता के साथ या फिर यूं कहें कि रोचकता के साथ पाठकों के बीच में प्रदर्शित करें, ठीक है, तो वही क्या कहलाता है, ललित निबंध कहलाता है। ये जो मैं वीडियो आप लोगों के लिए लाके आया हूँ, यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि ये जो एक नोट्स के फॉर्म में है और hindi sahitya warta ने एक एक कोशिश की है कि आप सब लोगों के लिए जो है एक नोट्स भी तैयार कर दिए जाएं ताकि आपको किसी भी प्रकार की कोई परेशानी और दिक्कत ना आए, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे थे जो ये मांग कर रहे थे कि आपको जो है इस एग्ज़ाम के लिए नोट्स भी प्रोवाइड करवा दिए जाएँ। तो हमने बिल्कुल न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग ही ये नोट्स तैयार किए हैं। अगर आप चाहते हैं कि इन नोट्स को आपने भी बाय करना है तो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, स्क्रीन पर आपको नंबर रिफ्लेक्ट हो रहा होगा, इस पर आप व्हाट्सएप कीजिए और आपको तुरंत जो है वो आपको पीडीएफ जो है वो इसकी उपलब्ध करवा दी जाएगी बहुत ही कम प्राइस में। तो हम बात कर रहे थे ललित निबंधों की। यहाँ पर देखिए, ललित निबंध का मतलब है जहाँ पर अपने भावात्मक व्यक्तित्व को वो लेखक जो है वो प्रकट करता है रोचकता के साथ। इसमें सरस शैली पर बल दिया जाता है, यानी कि सुंदर शैली में इसकी भाषा में कल्पनाशीलता रहती है, सहजता और सरसता सरलता होती होती है और भाषाई शुष्कता के लिए इसमें कोई भी स्थान नहीं होता। भाषाई शुष्कता का मतलब है यहाँ पर कि भाषा भी इसमें शिथिल नहीं रहती, बिल्कुल अच्छी और रोचकता के साथ इसमें आप पाते हैं कि भाषा का प्रयोग किया जाता है। जब आप नाखून क्यों बढ़ते हैं निबंध को स्वयं पढ़ेंगे तब आपको इसके बारे में और ज़्यादा अच्छे तरीके से पता चलेगा कि ललित निबंध में जो है वो क्या चीज़ रहती है। हिंदी के प्रमुख ललित निबंधकार हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने निबंध को व्यक्ति की स्वाधीन चिंता की उपज कहा है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये लाइन देखना, आपको पूछी जा सकती है देखना कि निबंध को व्यक्ति की स्वाधीन चिंता की उपज किसने कहा है।
ये लाइन नोट करने लायक है, इसको आप लिख लीजिएगा। तो ये याद रख लेना है, प्रमुख जो ललित निबंधकार रहे हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी, और हजारी प्रसाद द्विवेदी से ही माना जाता है कि ललित निबंधों की शुरुआत जो है वो हुई है। एक चीज़ और ध्यान रख लेनी है आपको, देखना कि कई बार ऐसा पूछते हैं कि कौन सा ललित निबंधकार है और कौन सा नहीं है। तो जो मुख्य ललित निबंधकार हैं हिंदी साहित्य के, वो तीन माने जाते हैं, जिन्हें ललित निबंध त्रयी के नाम से जाना जाता है। इसमें हजारी प्रसाद द्विवेदी का नाम आता है, कुबेरनाथ राय का नाम आता है और विद्यानिवास मिश्र का नाम आता है। तीनों नाम मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तीनों से ही आपको प्रश्न जो है वो पूछा जा सकता है। यहाँ पर मैं आप लोगों का एक कंफ्यूजन और दूर कर देता हूं कि जो लोग अभी ये सोच रहे हैं कि आपको सिर्फ और सिर्फ नाखून क्यों बढ़ते हैं निबंध ही पढ़ना है, तो वो भ्रम में है। ये भी आपको पढ़ना है, ये आपको बिल्कुल डिटेल से पढ़ना है। लेकिन इसके अलावा आपने एक और चीज़ देखी होगी देखना कि जहां पर लिखा है हिंदी गद्य का उद्भव और विकास, तो इसका मतलब है वहां पर आपको हिंदी निबंध का विकास भी पूछा गया है। वहां पर आपको बोला गया है कि हिंदी उपन्यासों के विकास और उद्भव के बारे में भी आपको जानना है। तो एक और आपको ये जो सात आठ जो आपको निर्धारित निबंध, कहानियां, नाटक, उपन्यास इत्यादि लगे हैं, ये तो आपको बिल्कुल डिटेल से पढ़ने हैं जैसा कि यहाँ पर दिया हुआ है देखना। लेकिन दूसरी तरफ जो आपको क्या करना है, उन सभी निबंधों को भी देखना है, उन सभी कहानियों को भी, नाटकों को भी, उपन्यासों को भी पढ़ना है जो कि आपके हिंदी विकास, हिंदी गद्य के विकास में जो है वो आते हैं। ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि आपको सिर्फ और सिर्फ नाखून क्यों बढ़ते हैं वो भी पढ़ लिया आपका पूरा निबंध हो गया। नहीं, आपको पूरा निबंध साहित्य पढ़ना पड़ेगा। निबंधों की शुरुआत किससे हुई, निबंधों का जो विभाजन है वो किस तरीके से किया जाता है, इन चीज़ों को भी आपको पढ़ना पड़ेगा। तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आपने ध्यान में रख लेना है। हाँ, जो आपको निर्धारित दिया गया है इसको आपको डिटेल से पढ़ना है, जैसे कि हम यहाँ पर इसको अब देखने जा रहे हैं। तो यहाँ पर लिखा है देखिए, प्रमुख ललित निबंधकार और उनके निबंध, उसमें सबसे पहला नाम आता है यहाँ पर हजारी प्रसाद द्विवेदी। पहले इनके निबंध संग्रह रहे हैं, उसके बाद इनके जो है मुख्य निबंध यहाँ पर दिए हुए हैं। तो बहुत बार जो है इनको क्रमानुसार लगाने के लिए भी पूछा जाता है। देखना, एक चीज़ ये ध्यान रख लेना कि इनके जितने भी निबंध हैं, पहले पहल तो आपको ये चीज़ भी जरूर पता होनी चाहिए कि इनके निबंध जो है वो कब कब के रहे। एक मोस्ट इंपॉर्टेंट बात और हो सकती है कि जितने भी आपके ललित निबंधकार रहे हैं इनको पूछा जा सकता है कि इन्हें क्रमानुसार लगाइए। जो बड़े बड़े नाम है देखना, हजारी प्रसाद द्विवेदी, विद्यानिवास मिश्र, कुबेरनाथ राय, रामवृक्ष बेनीपुरी इत्यादि जो अन्य नाम आते हैं इनके साथ, उनको भी थोड़ा सा देख लेना है कि उनका जन्म वर्ष भी अगर आपको पढ़ ले, पढ़ने को मिले तो वो भी साथ साथ में देख लेना। ठीक है, यहाँ पर पहले पहले इनके निबंध हैं। निबंध संग्रह अशोक के फूल 1948, कल्पलता उन्नीस सौ इक्यावन, मध्यकालीन धर्म साधना उन्नीस सौ बावन, विचार और वितर्क जो है ये है उन्नीस सौ सत्तावन की, जबकि विचार प्रभा 1959, कुटज 1964, साहित्य सहचर उन्नीस सौ पैंसठ और आलोक पर्व जो है वो उन्नीस सौ बहत्तर। अब यहाँ से कई बार क्या पूछता है कि भाई इनको क्रमानुसार लगाइए, या पूछता है कि इनमें से कौन सा निबंध संग्रह जो है वो हजारी प्रसाद द्विवेदी का है और कौन सा नहीं है। तो ये चीज़ आपको जानना पहले बहुत ज़रूरी है कि कौन सा निबंध संग्रह है और कौन सा प्रमुख निबंध है। तो यहाँ पर नीचे इनके निबंध लिखे गए हैं, इनमें से देखिए आपका ये वाला निबंध जो है ये नाखून क्यों बढ़ते हैं, ठीक है, ये निबंध हमारे पाठ्यक्रम में शामिल है, इसको हम अच्छे से देखेंगे। बाकी यहाँ पर जो भी अन्य निबंध लिखे हुए हैं इन सबको आपने एक नज़र में जरूर देखना है कि कौन-कौन से निबंध जो हैं वो हजारी प्रसाद द्विवेदी के रहे हैं और यही मुख्य हैं जो यहाँ पर मैंने उतारे हैं। ठीक है, इसके अलावा और भी हो सकते हैं बहुत सारे, जबकि इनके निबंध संग्रह ही इतने हैं तो निबंध तो इनके अथाह रहेंगे ही रहेंगे। ठीक है, अब यहाँ पर आता है देखिए कि पाठ्यक्रम में निर्धारित निबंध नाखून क्यों बढ़ते हैं, इसके संदर्भ में कुछ मुख्य तथ्य हैं और ऐसे ही तथ्य जो है आपको याद रख लेने हैं, यहीं से ही आपको जो है प्रश्न पूछा जा सकता है। इसके बाहर आपको कोई भी प्रश्न मेरे हिसाब से तो नहीं बनने वाला है, जितनी भी चीज़ें इसमें रखी हुई हैं देखना। और ये आपने देखा होगा यूजीसी नेट में भी ये निबंध जो है वो शामिल है, तो जो जो चीज़ें आपको वहाँ पर रहेंगी यही चीज़ें यहाँ पर आपको देखनी है। नेट से ज़्यादा डिटेल से यहाँ पर आपको नहीं पूछा जाएगा, ये चीज़ आपको अपने दिमाग में ज़रूर रखनी है। सबसे पहली बात, नाखून क्यों बढ़ते हैं, एक ललित निबंध है। ठीक है, ये चीज़ याद रख लेना है। कब ये प्रकाशित हुआ? 1951 में प्रकाशित प्रकाशित कल्पलता आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के 20 निबंधों का संकलन है। प्रश्न ये भी पूछा जा सकता है कि कल्पलता में कितने निबंध हैं, ठीक है, कब प्रकाशित हुआ? 1951 में, और इस निबंध में संकलित निबंध कौन से हैं? नाखून क्यों बढ़ते हैं। अब ये प्रश्न आपको यहां से पूछा जा सकता है देखना कि कौन सा निबंध, जैसे नाखून क्यों बढ़ते हैं निबंध जो है वो किस निबंध संग्रह में संकलित है और कब संकलित हुआ? 1951। या फिर इसके अलावा ऐसे भी प्रश्न आ सकता है कि भाई नाखून क्यों बढ़ते हैं के अलावा अन्य कौन-कौन से निबंध जो हैं वो इस कल्पलता नामक निबंध संग्रह के अंतर्गत आते हैं, तो इनको भी आपको याद रख लेना है। नाखून क्यों बढ़ते हैं, आम फिर बौरा गए, शिरीष के फूल, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है देखना, इसको भी आपको याद रख लेना पड़ेगा। ठीक है, एंड महात्मा के महाप्रयाण के बाद ठाकुर जी की बटोर इत्यादि इत्यादि। ठीक है, इनको आप एक बार देख लीजिए, यहाँ से प्रश्न आपको पूछा जा सकता है। और अगर आपने ध्यान से देखा होगा कि इनके निबंध और महावीर प्रसाद द्विवेदी के निबंध जो देखना, जो ई एम आर एस वाला जो पेपर हुआ था उसमें भी पूछा गया था इनके निबंधों को, और वो डायरेक्ट क्वेश्चन आया था कि इनका कौन सा निबंध था और कौन सा निबंध इसमें नहीं था। ठीक है, आगे आता है देखिए कि कल्पलता निबंध संग्रह में संकलित निबंध नाखून क्यों बढ़ते हैं में द्विवेदी जी ने पशुता और मनुष्यता के मूल्यों पर विचार किया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये लाइन, इसको आप नोट डाउन कर लीजिए कि इस निबंध में क्या चीज़ बताई गई है। तो यहाँ पर ये पशुता और मानवता, ठीक है, इसको ही बना करके लिखा गया है। और यही बात आप पूरे निबंध में पाते हैं कि जो नाखून बढ़ना किसकी निशानी है, वो पशुता की निशानी है। यही प्रश्न नेट में भी पूछा गया है पहले, तो इसको आप एक बार देख लीजिएगा। द्विवेदी जी ने विचार दिया है कि पशुता वृत्ति मानव के कल्याण में बाधक होती है और परस्पर प्रेम और स्वनिर्धारित आत्मबंधन ही मानव जीवन को सफल और सार्थक बनाते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट बात ध्यान में रखने वाली है देखना, इसको देख लीजिएगा। निबंध की संक्षिप्त समीक्षा देखते हैं कि क्या-क्या बातें हैं इसमें महत्वपूर्ण। इस निबंध में लेखक ने मानवतावादी दृष्टिकोण अपनाया है। ये बात आपको ध्यान में रख लेनी है कि लेखक का कैसा दृष्टिकोण रहा है यहाँ पर, मानवतावादी। और यहीं से आपको ध्यान रख लेना है कि हजारी प्रसाद द्विवेदी जो है किस प्रकार के निबंध लेखक माने जाते हैं। ललित निबंधकार तो हैं ही हैं, लेकिन उनमें मानवतावादी दृष्टिकोण भी हमें जो है वो देखने को मिलता है।
ठीक है, और इनको चिन्मुखी जो मानवतावादी कहा जाता है, ये भी आप ध्यान में रखिए। इस निबंध के माध्यम से बार बार कटे जाने पर भी बढ़ जाने वाले नाखून के बहाने सभ्यता और संस्कृति की विकास गाथा को उद्घाटित किया गया है। ठीक है कि भाई धीरे धीरे क्या हो रहा है, हमारी सभ्यता और संस्कृति का भी विकास हो रहा है, वो इसके माध्यम से बताने की बात की गई है। नेक्स्ट क्या लिखता है कि अपनी छोटी लड़की के पूछने पर कि नाखून क्यों बढ़ते हैं, द्विवेदी जी की ललित निबंधकार की प्रवृत्ति जो है वो जाग उठती है। अब यहां पर देखिए, ये प्रश्न आपको ऐसे पूछा जा सकता है कि ये प्रश्न लेखक से किसने किया कि नाखून क्यों बढ़ते हैं, तो याद रख लेना कि ये इसकी छोटी बेटी ने किया था, हालांकि इसका नाम इसने यहां पर मेंशन नहीं किया है। ठीक है, तो यहां पर पहली तो ठीक है कि इसने ये पूछा, आगे लिखा गया कि ललित निबंधकार की प्रवृत्ति जाग उठी, कि मतलब क्या है कि हमने पीछे पढ़ा कि एक ललित निबंधकार क्या करता है कि अपनी अनुभूतियों को सरसता के साथ, सरलता के साथ जो है वो प्रकट करता है। तो यहां पर जैसे ही उससे ये प्रश्न पूछा तो इसने अपने अनुभव अब इसके बाद साझा किए ना कि निबंध कि नाखून क्यों बढ़ते हैं, कैसे बढ़ते हैं, ठीक है, क्या होता है नाखून बढ़ना, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर इसके बाद यहाँ पर ये हो रहा है कि उसकी प्रवृत्ति फिर जागती है और वे इसका उत्तर खोजने के लिए मनुष्य के आदिम काल से अब तक के जीवन पर दृष्टिपात करते हैं। तो अब अपने अनुभव रख रहा है ना वो, मतलब अब वो अपनी जो लालित्य है, यानी कि ललित निबंध के निबंधकार की जो जो उसके अंदर की जो शक्ति है उसको वो क्या कर रहा है, बता रहा है। ठीक है, इस जटिल सवाल से लग, लेखक लगातार जूझता है कि आखिर नाखून क्यों बढ़ते हैं। नाखून तो उस बर्बर युग की देन है जब वह नाखून का हथियार की तरह इस्तेमाल करता था। नाखून काटकर वह बर्बरता से छुटकारा पाना चाहता है, लेकिन क्या वास्तव में यह बर्बरता से छुटकारा पा सका है? हिरोशिमा का कांड भी इसी बर्बरता का प्रमाण है। तो आपको प्रश्न है, यह भी पूछा जा सकता है कि हिरोशिमा का जो कांड हुआ है इसका उल्लेख जो है वो किस निबंध में आया है। तो यहाँ पर भी आपको याद रख लेना है कि ये भी नाखून क्यों बढ़ते हैं निबंध में आया हुआ है, और नाखून को इसने बोला कि ये बर्बर युग की देन है और हथियार की तरह इस्तेमाल करता था। इसी से इसने याद रख लेना है कि वो बर्बरता से मानवता की ओर जो है वो प्रवृत्त होने की बात करता है कि उनको काटने के पीछे का रीज़न यही है। ठीक है, प्राचीन पुस्तकों में नाखून को सजाने और संवारने संबंधी उल्लेख मिलते हैं। यहाँ पर यह प्रश्न फिर से पूछा जा सकता है, देखना कि कहाँ से पता चलता है कि आज से लगभग 2000 वर्ष पूर्व जो है अपने नाखून को तरह तरह से सजाता और संवारता रहा मनुष्य, तो वात्स्यायन की रचना कामसूत्र से। ये भी आपको प्रश्न पूछा जा सकता है कि भाई कहाँ से ये परंपरा चली आ रही है कि नाखून सजाने संवारने की। ठीक है, इससे प्रतीत होता है कि भारतवासी शुरू से ही अपनी असत प्रवृत्तियों से छुटकारा पाने का प्रयत्न करते हैं। ठीक है, तो यहां पर भारतीय संस्कृति की बात भी ये कह रहा है, देखना कि भारतीय संस्कृति क्या रही है कि पशुता से मानवता की ओर बढ़ने की रही। नाखून बढ़ना, केशों का बढ़ना आदि ऐसी सहज वृत्तियां हैं जिसके बारे में मनुष्य नहीं सोचता। अगर वह सोचता तो उसे मालूम होता कि नाखून बढ़ा लेने की वृत्ति उसके अंदर के पशुत्व की निशानी है। इंपॉर्टेंट लाइन है, ध्यान देना है कि नाखून बढ़ना किसकी निशानी है, पशुत्व की निशानी है। उसे काटने की प्रवृत्ति मनुष्यता की, इसलिए पशुत्व के चिन्ह भले ही उसमें रह गए हों, वह पशुता छोड़ चुका है। भले ही ये कह रहा है कि भाई ठीक है, मनुष्य में पार्श्विक वृत्तियां हैं, लेकिन जैसे जैसे सभ्यता का विकास हो रहा है तो वो उनसे आगे भी बढ़ रहा है। नाखूनों का बढ़ना मनुष्य की उस विवेकहीन प्राकृतिक प्रवृत्ति का परिणाम है जो उसके जीवन में भौतिक सफलता तो लाती है, लेकिन यहाँ पर लेकिन की वर्तनी गलत होगी, इसको ठीक कर लीजिएगा, जिनसे मनुष्य के मनुष्यत्व का विकास नहीं होता। आत्मनियंत्रण के द्वारा मनुष्य अपनी प्राकृतिक वृत्तियों को वश में करता है और मनुष्यता के उज्जवल आदर्शों की ओर बढ़ता है। तो यहाँ पर मनुष्यता की ही बात कर रहा है, देखिए, तो यहीं से आपको पता चलता है कि लेखक जो है वो किस प्रकार के रहे हैं, मानवतावादी या मनुष्यतावादी लेखक माने जाते हैं। इस निबंध के माध्यम से लेखक ने नाखूनों को प्रतीक बनाकर व्यंग्य के माध्यम से आज के तथाकथित बाहर से सभ्य दिखने वाले किंतु अंदर से बर्बर समाज पर कटाक्ष किया है। ये लाइन भी इंपॉर्टेंट है देखना कि क्या कर रहा है ये, नाखूनों को प्रतीक माना गया है और व्यंग्य के माध्यम से आज का जो तथाकथित, जो बाहर से तो सभ्य दिखता है, लेकिन जब हम वास्तविकता में देखते हैं कि आज भी बर्बरता जो है वो समाज में व्याप्त है, ठीक है, और उसी बर्बर समाज पर कटाक्ष कर रहे हैं यहाँ पर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। इस निबंध में भारतीयता की महत्ता और यहाँ के लोगों की सामाजिक व्यवस्था, राजनीतिक चिंतन, रहन सहन, भाषा ज्ञान, सांस्कृतिक अभ्युत्थान पर सम्यक रूप से प्रकाश डाला गया है और इसमें राष्ट्र की सभ्यता और संस्कृति पर भी सुंदर रूप से विचार जो है वो प्रस्तुत किया गया है। ये संक्षिप्त रूप से यहाँ पर इसका सार बताया गया है। देखना, ज़्यादा से ज़्यादा तीन या चार पेजेस का ये निबंध है, लेकिन बहुत ही महत्वपूर्ण निबंध है और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ से बहुत सारे प्रश्न जो हैं आपको जरूर बनते हैं, इसलिए आपको इनको एक बार ज़रूर देखना है। आपको प्रश्न यहाँ से पूछा जा सकता है। ये नेट के पाठ्यक्रम में भी है, अगर आप में से कोई नेट का पेपर भी दे रहा है तो उनके लिए भी ये वीडियो जो है इंपॉर्टेंट है, और अगर आप pgt का पेपर दे रहे हैं तब तो आपके लिए ये है ही है महत्वपूर्ण, ठीक है। निबंध में जो मुख्य तथ्य हैं उनको एक बार आप देख लीजिए कि कौन-कौन से ऐसे तथ्य हैं जो आपके काम के हैं। तो सबसे पहले लिखा है, देखिए लेखक ने बताया है कि नाखून क्यों बढ़ते हैं। यह प्रश्न उसकी छोटी बेटी ने उससे पूछा था, यह हमने पहले पढ़ लिया। लेखक का मानना था कि दक्षिणात्य लोग छोटे नखों को पसंद करते थे। यहां से नेट में प्रश्न पूछा गया था कि कहाँ के लोग जो हैं बड़े बड़े नखों को पसंद करते थे, तो वो गौड़ देश के लोग थे। लेकिन अगर इसका उल्टा पूछ लिया जाए कि कहाँ के लोग जो है दक्षिणात्य लोग जो है यहाँ पर छोटे छोटे नखों को पसंद करते थे। आगे लिखता है कि मानव शरीर का अध्ययन करने वाले प्राणी वैज्ञानिकों के मत अभ्यासजन्य सहज वृत्तियां अनायास ही और शरीर के अनजान में भी अपने आप काम करती हैं, जिसमें नाखून का बढ़ना, केश का बढ़ना, दांता दांतों का दोबारा उगना और पलकों का गिरना, ये मनुष्य की चार सहज वृत्तियां जो हैं इस निबंध में बताई गई हैं। इनको भी आपको पूछा जा सकता है कि हजारी प्रसाद द्विवेदी ने अपने इस निबंध में जो है मनुष्य की सहज जो वृत्तियां हैं वो कौन सी बताई हैं और उनकी संख्या कितनी है। तो चार वृत्तियां इसने बताई है भाई। कौन कौन सी है देखना कि हमारे नाखून जो बढ़ना है, पार्श्विक वृत्ति जो है, हमारे केश को केशों का बढ़ना, हमारे दांतों का दोबारा उगना, या फिर जो पलकें जो हमारी गिरती हैं देखना, ये सहज वृत्तियाँ बताई गई हैं इसमें। यहाँ पर ये कह रहे हैं कि प्राणी वैज्ञानिक भी इस बात को मानते हैं। लेखक ने प्राचीन मनुष्यों द्वारा हड्डियों से भी बनाए जाने वाले हथियारों का जिक्र किया है, तो इसको भी आपने देखना है, देखना कि जो प्राचीन मनुष्य रहे हैं देखना इनके द्वारा ये कह रहा है कि हड्डियों से बनाए जाने वाले जो हथियार थे उसका जिक्र किया गया है। और इसमें आपको याद रख लेना है जिसमें दधीची ऋषि की हड्डियों से बने वज्र, तो दधीची ऋषि से किसका वज्र बना था? देवराज इंद्र का वज्र बना था। तो इसका उल्लेख यहाँ पर आया है। ये भी आपको प्रश्न जो है वो पूछा जा सकता है। लेखक बताता है कि प्राचीन काल में मनुष्य के हथियार नाखून और दांत रहे हैं। ये भी इंपॉर्टेंट है, प्रश्न आपको पूछा जा सकता है देखना कि कौन से इसमें जो है लेखक ने बताया है कि प्राचीन समय में मनुष्य के जो मेन हथियार, जो मुख्य हथियार माने जाते थे वो कौन से थे। तो याद रख लेना है नाखून और दांत जो है वो इनके हथियार रहे। तो ये कुछ मुख्य तथ्य थे जो आपको निबंध से याद रख लेने हैं। लास्ट और इंपॉर्टेंट चीज आपको निबंधों से जो पूछी जा सकती है वो यही कि इस निबंध में आए हुए जो प्रमुख कथन हैं वो कौन से थे। लेकिन इसमें इतने ज़्यादा कथन नहीं थे, लेकिन फिर भी जो जो कथन यहाँ पर रहे हैं उनको एक बार आप जरूर देखिए। सबसे पहले देखिए, मनुष्य की बर्बरता घटी कहाँ है, वह तो बढ़ती जा रही है। मनुष्य के इतिहास में हिरोशिमा का हत्याकांड बार बार थोड़े हुआ है, ठीक है, थोड़े ही हुआ है। तो ये इंपॉर्टेंट लाइन है देखना, इसको याद रखिएगा, हो सकता है आपको प्रश्न पूछा जाए, ठीक है। तो ये किस निबंध में आया है, नाखून क्यों बढ़ते हैं। दुनिया का हर धर्म दया, सहिष्णुता, सरलता, सहयोग, सम्मान, समरसता, सामाजिकता और सभ्यता सिखाता है, किंतु मानव के हृदय की नैसर्गिक हिंसा बढ़ते नाखूनों की तरह समाप्त होने का नाम नहीं लेती। ये लाइन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है, हो सकता है आपको प्रश्न में पूछी जाए। कालिदास ने कहा है कि सब पुराने अच्छे नहीं होते और सब नए खराब नहीं होते। आपको प्रश्न यहाँ पर इतना ही पूछा जा सकता है कि सब पुराने अच्छे नहीं होते, सब खराब, सब नए जो है वो खराब नहीं होते। लेखक ने यह कथन जो है वो किसके माध्यम से बुलवाया है, तो यहां पर आपको याद रख लेना है कालिदास से, ठीक है। और ये कथन किस में आया है, तो याद रख लेना नाखून क्यों बढ़ते हैं निबंध में आया है। आप जब इस तरीके से देखेंगे ना तो डेफिनेटली आपके लिए ये चीज़ अच्छी हो जाएगी। भले लोग दोनों की जांच कर लेते हैं, जो हितकर होता है उसे ग्रहण करते हैं और मूढ़ लोग जो है दूसरों के इशारों पर भटकते रहते हैं। ये बात यहाँ पर किसकी थी, कालिदास की बात थी, जिसको बताया किसने, जिसको बताया था आपका आ, आपके <clears throat> Hazari Prasad Dwivedi ji ने। नेक्स्ट क्या कहते हैं देखना कि समस्त वर्णों और जातियों का सामान्य आदर्श भी है, वह है अपने ही निबंधों से अपने को बांधना। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है देखना कि जो भी वर्ण और जातियां रही हैं उनका सबका क्या रहता है, एक अपना आदर्श है, है ना, अपने कुछ उसके सिद्धांत है और वह अपने ही बंधनों में अपने को स्वयं ही बांधता है, ठीक है। मनुष्य पशु से किस बात में भिन्न है, आहार, निद्रा आदि पशु सुलभ स्वभाव उसके ठीक वैसे ही हैं जैसे अन्य प्राणियों के, लेकिन वह फिर पशु से भिन्न है। उसमें संयम है, दूसरों के सुख दुख के प्रति संवेदना है, श्रद्धा है, तप है, त्याग है। मनुष्य के स्वयं के अद्भाव उद्भावित बंधन है, ठीक है। तो ये चीज याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट लाइन है कि मनुष्य जो है पशु से किस बात में भिन्न है। तो पशु से ही आपको याद रख लेना है कि नाखून क्यों बढ़ते हैं में क्या है, पशुता की निशानी को बताया गया है। तो यहीं से आप याद रख लेंगे कि नाखून क्यों बढ़ते हैं निबंध में ये हजारी प्रसाद द्विवेदी का कथन आया है। अब गौतम बुद्ध से रिलेटेड यहाँ पर एक लाइन लिखी है देखना कि इसने ठीक कहा था कि मनुष्य की मनुष्यता यही है कि वह सबके दुख सुख को सहानुभूति के साथ देखता है। यह आत्मनिर्मित बंधन ही मनुष्य को मनुष्य जो है वो बनाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये लाइन है, इनको आप एक बार जरूर देखिए। और यहाँ पर आपका जो नाखून क्यों बढ़ते हैं निबंध है देखना वो समाप्त हो जाता है। बिल्कुल छोटा सा निबंध है और इसके जो मुख्य तथ्य थे, जहां से जो भी प्रश्न बन सकता था वो यहां पर रख दिया गया है। इसको आप एक बार देखिए। हजारी प्रसाद द्विवेदी के बारे में आपको थोड़ा सा और डिटेल में देखना है कि इनके कौन कौन से निबंध इत्यादि रहे हैं, उनको विस्तार से पढ़ लीजिए, उनको उनके रचना वर्ष के क्रम के आधार पर याद रख लीजिए। हजारी प्रसाद द्विवेदी का जो लेखन है वो तो आप सब लोग जानते हैं कि ललित निबंधकार रहे हैं। ललित निबंधकार कैसा होता है, क्या होता है, इन चीज़ों को थोड़ा सा देख लीजिए। अन्य निबंध इसके कौन कौन से मुख्य रहे हैं उन पर थोड़ा सा एक बार आपको जरूर देखना, क्योंकि इनके निबंध संग्रहों को पहले भी पूछा गया है देखना क्रमानुसार लगाने के लिए नेट के पेपर में। ठीक है, तो I hope कि आप सब लोगों को ये बात समझ में आ गई होगी कि कैसे आपको जो है निबंधों से, नाटकों से, कहानियों से, उपन्यासों से पढ़ना है, क्योंकि पूरा का पूरा आप पढ़ेंगे तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और जब तक आप टेक्स्ट सेक्शन को खुद से नहीं पढ़ेंगे ना, तब तक आपका ये नहीं हो सकता कि मैंने यहाँ से आपको बता दिया घोल पिला के कि आपका चीज़ें निकल जाएंगी। तो आपको इसको पहले खुद पढ़ना पड़ेगा, तभी आपको यहाँ पर ज़्यादा अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो अगर आप चाहते हैं कि आपको ये नोट्स की पीडीएफ बाय करनी है तो आपको एक बार मैं फिर से बता दूं कि आप इन नंबर पर जो है संपर्क कर लीजिए और जैसे ही आप हम तक जुड़ते हैं वैसे ही आपको जो है पीडीएफ प्रोवाइड करवा दी जाएगी। अठहत्तर जीरो सत्तर अठारह जीरो चौबीस ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है। आप चाहें कभी भी हमसे जो है व्हाट्सएप पर कांटेक्ट कर सकते हैं, आपको वहाँ पर बहुत ही कम प्राइस में ये उपलब्ध करवा दी जाएगी। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। नई वीडियो में मिलेंगे हम एक नई क्लास के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।